जय हिंद साथियों। गाइज यहाँ पर आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा संज्ञा। ओके, तो गाइज संज्ञा को इतना गहराई से समझाऊंगा ना कि आप बिल्कुल समझ जाएंगे। तो यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं संज्ञा। ओके, और यहाँ पर आसानी से धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और इसे समझते हैं। गाइज यहाँ पर आप सबको दिख रहा है संज्ञा। ओके, और संज्ञा को इंग्लिश में कहते हैं नाउन। ओके, तो गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं, तो हमने लिख क्या रखा है, किसी व्यक्ति, जानवर, स्थान, वस्तु, विचार के नाम को संज्ञा कहते हैं। गाइज यहाँ पर आपको अभी नहीं आया होगा, मतलब यहाँ पर समझिए कि किसी व्यक्ति, दुनिया के कोई भी आप व्यक्ति ले लीजिए, ठीक है, तो किसी व्यक्ति या किसी जानवर, कोई भी जानवर आप ले लीजिए, और किसी स्थान, आप कोई भी स्थान ले लीजिए, किसी वस्तु, आप कोई भी वस्तु ले लीजिए, किसी विचार, आप कोई भी विचार कर लीजिए, इन सभी नामों को हम संज्ञा कहते हैं। गाइज अभी भी आपको नहीं आया होगा, यहाँ पर आप समझिए, कह रहा है किसी व्यक्ति, आप व्यक्ति के नाम ले लीजिए, जैसे में मैंने लिख रखा है राम, राम के जगह पर आप श्याम भी ले सकते हैं या आप अपना नाम भी ले सकते हैं। ओके, तो व्यक्ति में आप कोई का नाम ले लीजिए, आप अपना ही ले लीजिए। और इसके बाद है जानवर, जानवर में आप कोई भी जानवर का नाम ले लीजिए, जैसे गाय हम ले लिए हैं तो आप भैंस भी लीजिए, बकरी लीजिए, आप कोई भी जानवर लीजिए। और इसके बाद मैंने लिख रखा है स्थान, तो स्थान का नाम ले मैंने रखा है दिल्ली, तो आप अपने एरिया का भी नाम ले सकते हैं। और इसके बाद मैंने लिख रखा है वस्तु। ओके, और वस्तु में हमने लिख रखा है किताब, आप पेन भी ले सकते हैं, आप ईंट भी ले सकते हैं, आप कुछ भी ले सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। और इसके बाद विचार, विचार में हमने लिख रखा है ईमानदारी, आप लिख सकते हैं बुराई, यहाँ पर ये सब आप लिख सकते हैं। और गाइज ये सब के नाम को ही हम कहते हैं संज्ञा। गाइज यहाँ पर आपको ये ख्याल रखना है कि दुनिया, दुनिया के कोई भी नाम हो ना, उनको ही हम संज्ञा कहते हैं। गाइज यहाँ पर मैंने समझने के लिए लिख दिया है राम, गाय, दिल्ली, किताब और ईमानदारी, ये सब आपको नाम दिख रहे हैं और यही नाम हमारा संज्ञा होता है। ओके गाइज आपको क्लियरली ये याद रखना है कि दुनिया में कोई भी चीज़ है तो उसका कुछ ना कुछ नाम ज़रूर है। एक बात बताइए, अगर किसी चीज़ का कोई नाम नहीं होता तो क्या आप उसको पहचान पाते? नहीं पहचान पाते, ठीक है। तो गाइज जैसे यहाँ पर मैंने राम, गाय, दिल्ली, किताब, ईमानदारी, आपको जो लगता है कि नाम है वही नाम हमारा कहलाता है संज्ञा। जी हाँ साथियों, संज्ञा याद रखने का वही एक एकदम बढ़िया ट्रिक है, जो आपको लगता है कि नाम है वही हमारा संज्ञा होता है, ठीक है। तो संज्ञा से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप इस नीचे लिख सकते हैं। और अभी तक आप हमारे सदस्य का हिस्सा नहीं बने हैं तो बन जाइए यार। बनना कैसे है, सब्सक्राइब पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए और बन जाइएगा हमारा सदस्य। तो बने रहिए और जुड़े रहिए, और कोई दिक्कत हो तो यार नीचे ज़रूर लिखना।